नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। केंद्र सरकार ने प्याज की सभी किस्मों के निर्यात पर रोक लगा दी है। देश में लगातार बढ़ रही प्याज की कीमतों पर नियंत्रण रखने के लिए ये फैसला लिया गया है। विदेश व्यापार महानिदेशालय यानी कि DGFT ने इस संबंध में सोमवार को अधिसूचना जारी की है। अधिसूचना के मुताबिक प्याज की सभी किस्मों, चाहे वो कटे हुए हों या फिर पाउडर के रूप में हो, सभी के निर्यात पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी गई है। इनमें बेंगलुरु रोज और कृष्णापुरम प्याज भी शामिल है। आपको बता दें कि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत DGFT आता है। ये आयात और निर्यात से जुड़े मुद्दों को देखने वाली इकाई है। प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध का फैसला ऐसे समय में लिया गया है जब प्याज की कीमतों में लगातार इजाफा हो रहा है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 40 रुपये प्रति किलो प्याज बिक रहा है। वहीं कई शहरों में इसकी कीमत 50 रुपये प्रति किलो है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक घरेलू बाजार में प्याज की कमी है। ये मौसमी कमी है, लेकिन कोरोना महामारी के दौरान पिछले कुछ महीनों में प्याज का जमकर निर्यात हुआ है। भारत ने अप्रैल जून के दौरान 19.8 करोड़ डॉलर के प्याज का निर्यात किया है। कुछ दिनों पहले ही 15 से 20 रुपए प्रति किलो बिकने वाला प्याज अब 45 से 50 रुपए किलो बिक रहा है। आपको बता दें कि सोमवार को एशिया की सबसे बड़ी azadpur sabzi mandi में प्याज का थोक भाव 26 रुपए से बढ़कर 37 रुपए प्रति किलो पहुंच गया है। दक्षिण एशियाई देशों के खाने में प्याज का काफी इस्तेमाल होता है। यही वजह है कि बांग्लादेश, नेपाल, मलेशिया और श्रीलंका जैसे देश भारतीय प्याज पर निर्भर हैं। वहीं सब्जी के व्यापार से जुड़े कारोबारियों का कहना है कि आलू के बाद अब प्याज की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। इसकी वजह प्याज की फसल का खराब होना है। भारी बारिश के कारण प्याज की फसल को काफी नुकसान हुआ है। सूत्रों के मुताबिक अगले 15 दिनों तक pyaaj ke daam शायद ही कम हो। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।